ICC World Cup 1996 दो ऐसी टीमों के बीच फाइनल खेला गया था जो एक टीम बेहद मजबूत थी और तो दूसरी टीम एक नई थी, उसका कप्तान एकदम नया था, उसके जो प्लेयर थे वो अनुभवहीन थे। तो मुकाबला फिर कैसे ज़बरदस्त होता, लेकिन इस फाइनल में वो सब कुछ घटा जो नहीं घटना चाहिए था। यदि आप जानना चाहते हो तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। दिन था 17 मार्च 1996। दो टीमें, एक तरफ है श्रीलंका तो दूसरी तरफ एक बेहतरीन है ज़बरदस्त स्टारों से सजी हुई ऑस्ट्रेलिया। श्रीलंका ने पहले टॉस जीता और फील्डिंग करने का फैसला लिया। ऑस्ट्रेलिया बैटिंग करने के लिए उतरी और मार्क टेलर जो कप्तान थे उन्होंने चौहत्तर रनों की एक आतिशी पारी खेली, लेकिन मार्क वा बारह रन बना करके आउट हो गए। रिकी पॉन्टिंग और मार्क टेलर के बीच एक बहुत बड़ी साझेदारी हुई और एक वक्त लगा था कि शायद मुकाबला एक तरफा होगा, लेकिन फिर श्रीलंका ने वापसी की। मार्क टेलर का विकेट गिरा, पॉन्टिंग का स्टीवा तेरह, सेन बार्न प्रमोट किए गए, केवल दो रन बना सके। स्टुअर्ट ला बाईस रन, माइकल बेवन ने नीचे आकर के छत्तीस रन बनाए, जिसकी बदौलत एक बिक्री हुई। ऑस्ट्रेलियाई टीम में दो सौ इकतालीस सात विकेट के नुकसान पचास ओवर में पहुंची। लक्ष्य था दो सौ बयालीस रन का एक छोटी सी टीम श्रीलंका के सामने, जिसके कप्तान थे अर्जुन रणतुंगा। जयसूर्या, कालू वितरना, असलंका, अरविंद सिल्वा ये सब थे, लेकिन उस वक्त नए थे। लेकिन तारीफ करनी होगी जो इनके लीडर थे कालू वितरना, माफ़ कीजिए अर्जुन रणतुंगा जो कैप्टनसी कर रहे थे। लक्ष्य का पीछा करने उतरी श्रीलंका की टीम, ओपन करने आए जयसूर्या और कालू वितरना, दोनों को विकेट जल्दी कर गए। जयसूर्या नौ रन बना करके रन आउट, कालू वितरना भी आउट हो गए, लेकिन असंका गुरु सिंह एक विकेट पर एक छोर पर खड़े हो गए तो दूसरे छोर पर खड़े थे अरविंद डी सिल्वा। पैंसठ बनाए गुरु सिंहा ने और 107 रन, शानदार शतक और नाबाद रहे अरविंद डी सिल्वा। कप्तान आए अर्जुन रणतुंगा, रणतुंगा ने सौ सैंतालीस रन बनाए नाबाद और टीम को बिल्कुल एकदम जीत की दहलीज पर जा पहुंचाया। ओवर नंबर सैंतालीसवां चल रहा था। अरविंद डी सिल्वा ने बेहतरीन चौका लगा करके वर्ल्ड चैंपियन बना दिया श्रीलंका को। श्रीलंका का स्कोर पहुंचा 245 रन तीन विकेट के नुकसान पर सैंतालीसवें ओवर में, और इस तरीके से उन्नीस सौ छियानवे का जो वर्ल्ड कप है श्रीलंका ने जीत लिया। एक ऐसी टीम, एक छोटी टीम जिसने दिखाया कि अगर टीम यूनिट होकर के प्रदर्शन करे तो क्या कुछ नहीं कर सकते थे। श्रीलंका के लिए अगर गेंदबाजी में बात करें तो चमिंडा वास ने एक विकेट निकाला था, मुरलीधरन एक, कुमार धर्मसेना जो आजकल एम्पायरिंग करते हुए नजर आते हैं उन्होंने भी एक विकेट अपनी टीम के लिए निकाला था, जयसूर्या एक विकेट है और अरविंद डी सिल्वा जिन्होंने मुकाबला पूरा पलट करके ही रख दिया था, गेंदबाजी से भी बयालीस रन दे करके तीन विकेट। और फिर जब बैटिंग का नंबर आया तो 107 रन बनाए नॉट आउट. कुरुसिंघा के साथ पार्टनरशिप की और अपने कप्तान रणतुंगा के साथ पार्टनरशिप की और जीत की दहलीज पर पहुंचाया और एक शानदार विजय श्रीलंका ने दर्ज की उन्नीस सौ छियानवे के वर्ल्ड कप में। टॉस से पहले जो टीम नज़र आ रही थी दावेदार थी, ऑस्ट्रेलिया थी और बड़े बड़े क्रिकेट एक्सपर्ट भी यही मान रहे थे शायद मुकाबला बराबरी का ना हो, लेकिन ऑस्ट्रेलिया की जो टीम एकदम मजबूत नज़र आ रही आ रही थी। एक छोटा सा देश श्रीलंका, एक टीम यूनिट का जो प्रदर्शन था उसका एग्जाम्पल देखने को मिला और विश्व चैंपियन बन के उभरे। अर्जुन रणतुंगा की कप्तानी में एकमात्र ओडीआई वर्ल्ड कप जो श्रीलंका ने जीता है उसकी कैप्टनसी अर्जुन रणतुंगा ही कर रहे थे और जिसमें जिसके स्टार रहे थे जयसूर्या वितरना, गुरु सिंह, अरविंद डी सिल्वा, खुद अर्जुन रणतुंगा रहे। चमिंडा वास ने बेहतरीन गेंदबाजी की, मुरलीधरन थे और जयसूर्या अरविंद डी सिल्वा का ऑलराउंडर प्रदर्शन रहा। अब देखना होगा 2023 के वर्ल्ड कप में श्रीलंका की टीम किस तरीके का प्रदर्शन करती है, क्या ये वही टीम उसी यूनिट के साथ खेलेगी, किस लेवल तक जाएगी। इस टीम के बारे में भी वही धारणाएं हैं पूरे क्रिकेट जगत में कि ये टीम शायद सेमीफाइनल तक का सफ़र भी कर लेती है तो ये एक बहुत बड़ा अचीवमेंट होगा श्रीलंका के लिए। लेकिन श्रीलंका की टीम हमेशा चौंकाने के लिए जानी जाती रही है। तो क्या 2023 के वर्ल्ड कप में जिसकी है टीम एक बहुत कमज़ोर नज़र आ रही है, क्या फिर से चौंका पाएगी? टीम में कोई बड़ा नाम नहीं नज़र आ रहा, ना ही उतना अनुभव नज़र आ रहा। दसुन सनाका ज़रूर हैं, लेकिन क्या सनाका चैंपियन बना पाएंगे, कहाँ तक ले जाएंगे, ये देखना होगा। वीडियो को आखिर तक देखने के लिए आप सभी का शुक्रिया।